आज के इस वीडियो में हम आप सभी भाइयों और बहनों का हार्दिक स्वागत करते हैं। आज हम आपको इस वीडियो के जरिए आपको इस साल होने वाले भैया दूज के बारे में पूरी जानकारी को सही सही और विस्तार से बताने वाले हैं। हम आपको बता दें कि भाई दूज हिंदू धर्म का एक प्रमुख त्यौहार है जो भाई बहन के प्रेम और स्नेह का प्रतीक है। इस दिन बहनें अपने भाइयों को तिलक लगाकर उनकी लंबी उम्र और सुख सौभाग्य की कामना करती है और फिर भाई भी अपनी बहनों को उपहार और आशीर्वाद देते हैं। हम आपको बताएंगे कि इस बार साल 2023 में भाई दूज कब है। इसके अलावा हम आपको यह भी जानकारी देंगे कि इस त्यौहार की शुरुआत कैसे हुई थी और भाई दूज 2023 पर तिलक करने का शुभ मुहूर्त क्या है और कब है। अगर आप भी भाई दूज के बारे में जानकारी ढूंढ रहे हैं तो हमारे आज के वीडियो को लास्ट तक देखें, क्योंकि इसमें हम तिलक के साथ-साथ इससे जुड़ी हुई दूसरी सभी बातें की जानकारी देने वाले हैं। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर ले, ताकि आप तक इस तरह के सारे जानकारी पहुंचते रहें। भाई दूज त्योहार को कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की द्वितीय तिथि के दिन को सेलिब्रेट किया जाता है, पर इस बार भाई दूज की जो तिथि है उससे लोगों को बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन हो गई है। चलिए हम आपकी कंफ्यूजन को दूर करते हैं ताकि आप अपने भाई दूज के त्योहारों को आनंदपूर्वक मना सकें। जानकारी के लिए बता दें कि कार्तिक मास की शुक्ल द्वितीया दिनांक 14 नवंबर 2023 को शुरू होगी। 14 नवंबर को दो बजकर छत्तीस बजे से इसकी शुरुआत होगी, जो 15 नवंबर 2023 दोपहर को एक सैंतालीस बजे तक समाप्त होगी। इसके उदय होने की तिथि के अनुसार भैया दूज का त्यौहार 15 नवंबर को बुधवार के दिन भाई दूज 2023 सेलिब्रेट किया जाएगा। वैसे इस दिन राहु काल को छोड़कर बहनें अपने भाई को किसी भी समय तिलक लगा सकती हैं, पर सबसे ज़्यादा शुभ समय सुबह छः बजकर चौवालीस बजे से लेकर नौ बजकर चौबीस बजे तक का है। भाई दूज के दिन जो राहु काल का समय है वह दोपहर के वक्त बारह बजकर तीन बजे से लेकर एक बजकर चौबीस बजे तक का होगा, तो इस दौरान तिलक ना करें। भाई बहन के इस त्योहार की शुरुआत की बात करें तो इसे यमुना जी ने शुरू किया था। यमुना और यमराज दोनों ही भगवान सूर्य की संतानें हैं। दोनों ही बहन भाई एक दूसरे से बहुत प्रेम करते थे। विशेषकर यमराज को अपनी बहन से काफ़ी अधिक प्यार था। एक बार की बात है, यमराज को अपनी बहन यमुना की बहुत ज़्यादा याद सता रही थी, क्योंकि उसे देखे हुए काफ़ी समय हो गया था।
इसलिए वह अचानक से अपनी बहन के घर चले गए और जब यमुना ने अपने भाई को देखा तो वह भी बहुत अधिक खुश हो गई। फिर उन्होंने अपने भाई के लिए बहुत सारे पकवान बनाए। इसके अलावा उन्होंने यमराज को मिष्ठान भी खिलाया और उपहार के तौर पर उन्हें नारियल दिए। यमराज अपनी बहन का इतना प्यार देखकर बहुत खुश हुए और उन्होंने कहा कि वह उनसे कुछ भी मांग सकती है। वरदान मांगने की बात सुनकर यमुना ने यमराज से कहा कि आपकी दया से मेरे पास हर चीज़ है, मैं सिर्फ इतना चाहती हूँ कि आप हर वर्ष एक बार मेरे घर जरूर पधारें। अपनी बहन की बात सुनकर यमराज ने तथास्तु कहा और यह कहा कि मैं ही नहीं बल्कि आज के बाद हर भाई अपनी बहन के घर जाएगा। यमराज ने यह भी कहा कि इस दिन बहनें अपने भाई के माथे पर तिलक लगाएंगी और यमराज उस भाई को लंबी उम्र का आशीर्वाद देंगे और उसके जीवन की हर मुसीबतें भी दूर कर जाएंगी। बस उसी दिन से भाई बहन का यह त्यौहार मनाया जाने लगा। भाई दूज 2023 पर तिलक करते वक्त कुछ नियमों का पालन करना होता है, जो कि इस तरह से है। भाई दूज के दिन भाई और बहन को चाहिए कि वे सबसे पहले यमराज और यमुना की पूजा अर्चना करें और उसके बाद ही तिलक करें। पूजा करते वक्त बहनों को चाहिए कि वह अपने भाई की सभी परेशानियों को दूर करने की प्रार्थना करे और उसकी लंबी आयु की भी प्रार्थना करे। अपने भाई को तिलक करते वक्त इस बात का ध्यान रखें कि उसका मुंह या तो उत्तर पश्चिम में होना चाहिए या फिर उत्तर दिशा में होना चाहिए। वहीं बहन का मुंह या तो पूर्व दिशा में हो या फिर उत्तर पूर्व दिशा में। बहन को चाहिए कि वो अपने भाई को तिलक करने से पहले व्रत करे। ऐसा करने से भगवान भी खुश होते हैं और भाई और बहन के बीच का रिश्ता भी मजबूत बनता है। जब बहन भाई को तिलक कर दे तो उसके बाद अपना व्रत खोल लें। तिलक के बाद बहन अपने भाई को कोई भी मिष्ठान अवश्य खिलाए। बहन को चाहिए कि वह अपने हाथ से अपने भाई को मिष्ठान खिलाए, क्योंकि यह बहुत शुभ माना गया है। भाई को चाहिए कि वह अपनी बहन को अपनी हैसियत के अनुसार कोई न कोई तोहफा जरूर दे। बहन अपने भाई के दिए गए उपहार का बिल्कुल भी अपमान न करे। इस दिन भाई और बहन को चाहिए कि वह आपस में कोई झगड़ा न करे और अगर उनके बीच में पहले से कोई झगड़ा है तो इस दिन उसे सुलझा ले। जब इस दिन कोई भाई अपनी बहन के घर तिलक के लिए जाता है तो बहन अपने भाई के लिए अच्छे अच्छे पकवान पकवाए और उसका खूब आदर सत्कार करें। अगर किसी वजह से भाई अपनी बहन के घर ना आ सके तो ऐसे में बहन को चाहिए कि वह तिलक का सारा सामान और सूखे नारियल अपने भाई को भिजवा दे।
तिलक के समय भाई या फिर बहन में से किसी को भी काले कपड़े बिल्कुल नहीं पहनना चाहिए। शुभ कार्य को करते वक्त काले कपड़े पहनना मना है।
इस वीडियो को देखने के लिए thank you और आशा करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और ऐसे ही वीडियो के लिए इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें।